नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे और अपना Inner वर्क कर रहे हैं डेली बेसिस पे। ये तो सिर्फ एक रिमाइंडर है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों Inner वर्क के बिना यूनियन इम्पॉसिबल है। यूनियन अगर करना है, यूनियन में अगर जाना है, या इवन अगर आपको इल्यूमिनेशन और हार्मोनाइजेशन फेज तक भी पहुंचना है, ट्विन फ्लेम जर्नी के सात स्टेजेस होते हैं जिसके बारे में मैं पहले भी बता चुकी हूँ, एक और बार फिर बता देती हूँ। शुरुआत होती है रिकग्निशन से, उसके बाद टेस्टिंग, क्राइसिस, उसके बाद runner chaser dynamic, then surrender, illumination, harmonization and union. Okay, तो ये जो डिवीजन भी हैं, ये स्टेजेस भी हैं, ये काफ़ी सारे लोगों ने इसको ऑब्जर्व किया और देखा कि हाँ ऐसा ज़रूर होता है। कई दफ़े ये स्टेप बाय स्टेप हो रहा होता है किसी किसी के साथ, जैसा कई लोगों ने बताया है। और जो मुझे लगता है जो एक्चुअली पॉसिबल है इसमें वो होता है कि परसेंटेज बाय परसेंटेज बढ़ता चला जाता है। जैसे अगर बीस परसेंट रिकग्निशन हुआ है तो बीस परसेंट टेस्टिंग क्राइसिस होगा, फिर ट्वेंटी परसेंट रनर चेजर चलेगा, फिर ट्वेंटी परसेंट, अ, सरेंडर चलेगा। तो इसी वजह से कई दफ़े क्या होता है कि कई लोगों के मिनी यूनियंस होते हैं, या बीच बीच में उन्हें लोग कहते हैं रीयूनियंस होते हैं, बीच बीच में जो मैस्कुलिन फेमिनिन है वो रिकनेक्ट करते हैं, एक दूसरे से फॉरगिवनेस मांगते हैं एंड थिंग्स लाइक that. तो इसी वजह से कई दफ़े लोग इसको एक रोमांटिक रूप भी दे देते हैं, उनको लगता है कि अरे ये तो लड़ाई झगड़ा और ये सब चल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सारी की सारी, अ, एक स्पिरिचुअल और साइंटिफिक प्रोसेस है। और यूनियन से हमारा मतलब क्या है आपको ये समझना पड़ेगा। जो बाहर की दुनिया में आपके साथ होता है दोस्तों, वो केवल आपके जो अंदर चल रहा है उसी का रूप है। आप उसे अच्छा और बुरा समझ के उसमें फंसिएगा मत। कुछ सिचुएशन ऐसी होती हैं जो होते वक्त शायद बुरी लग रही हो, या जिस वक्त, अ, मतलब होने के आसपास लग रहा हो कि यार ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, क्यों हो गया मेरे साथ ऐसा, क्यों मैं ऐसी सिचुएशन में फंस गया या फंस गई। लेकिन कुछ दिनों के बाद, एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद, या एक दो महीने बाद, या इवन छः महीने, साल भर बाद जब आप उस सिचुएशन को पलट के देखते हैं तो आपको पता चलता है कि नहीं, ये चीज़ तो मेरे साथ बहुत वाकई में अच्छी चीज़ हुई थी, क्योंकि उससे जुड़ी हुई फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो Inner वर्क का मतलब है आप अपने अंतर्करण में जाके, अपने अंतर्मन में जाके आप अपना, अ, काम कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं अपने अंदर। और इसके बिना यूनियन क्यों नहीं हो सकता?
क्योंकि देखिए, जब आप इस प्लानट पे पैदा होते हैं सभी की तरह, बहुत पहले जब श्री कृष्ण का जन्म हुआ था या उससे पहले जब त्रेता युग था, उस टाइम पे साइंटिफिक एडवांसमेंट्स बहुत ज़्यादा थी। ये ज़रूरी ही नहीं होता था कि गर्भ से ही पैदा होए बच्चा, या जो एक नेचुरल रिप्रोडक्शन का मेथड है ह्यूमन बीइंग्स में, आदमी और पुरुष के बीच में जो इंटरकोर्स होता है, उसके बाद एक बच्चे का जन्म होता है, स्पर्म और एग का कॉम्बिनेशन होता है, तो वो सब होए, उसकी ज़रूरत पहले नहीं होती थी। एक समय था ऐसा नहीं था। चाहे आप कौरवों का जन्म देखिए, कौरवों के सौ पुत्र हुए थे धृतराष्ट्र के, ठीक है, पांडु के तो पांच पुत्र हुए थे, धृतराष्ट्र के सौ हुए थे। अगर आप रामायण महाभारत पढ़ते हैं तो इस तरह की जो बातें हैं वहाँ पे एक्सप्लेन कही गई हैं। श्री राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न के जन्म के वक्त पुत्र इष्टि यज्ञ हुआ था। उस यज्ञ के बाद कहीं जगह लिखा है खीर और कहीं जगह लिखा है आम। आम दिए गए थे और उनको उन्होंने बांट के रानियों ने खाए थे, और खीर का कहीं पे वर्णन है कि खीर बांट के खाई थी और उसके बाद पुत्र पैदा हुए थे चारों। और महाभारत में जितने भी पांडुओं के पांच पांडव पुत्र हैं, पांडु के पांच पुत्र हैं, वो सब के सब एक साइंटिफिक और स्पिरिचुअल इंटरवेंशन के थ्रू पैदा हुए थे, ना कि एक बायोलॉजिकल रिप्रोडक्शन के थ्रू। सौ पुत्र पैदा करना कोई मजाक की बात थोड़े ना, सौ बच्चे पैदा करना। तो महाभारत में इस चीज़ का वर्णन भी है कि धृतराष्ट्र और गांधारी के सौ पुत्र बोतलों में पैदा हुए थे। हो सकता है आज की डेट में हम जिसे टेस्ट ट्यूब बेबीज़ कहते हैं, उस ज़माने में हिंदी में बोतल शब्द का इस्तेमाल किया जाता क्योंकि कांच के इस तरह के बर्तन को बोतल ही कहा जाता है। तो आप खुद सोचिए कि कैसे उनका जन्म हुआ होगा। लेकिन जब कलयुग आता है तो जितनी भी साइंटिफिक टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट होती है ये ख़त्म हो जाती है। और जो टेक्नोलॉजी आप अभी भी देख रहे हैं ना, ये कोई बहुत हाई लेवल की टेक्नोलॉजी नहीं है, इससे भी ज़्यादा हाई लेवल की हो सकती थी और मेरे ख्याल से बहुत सालों पहले भी हो सकती थी। जब निकोला टेस्ला ने काफ़ी सारी इन्वेंशंस की थी जिनको हम आज यूज़ करते हैं, तो उन्होंने वाईफाई इलेक्ट्रिसिटी का भी इन्वेंशन किया था, लेकिन उसको आने नहीं दिया गया आगे, क्योंकि उस वक्त थॉमस एडिसन और निकोला टेस्ला के बीच में कंपटीशन था। निकोला टेस्ला एक बहुत ही स्पिरिचुअल और आध्यात्मिक पुरुष थे, उनको कोई पैसे वैसे से, शादी वादी से, लड़कियों से, औरतों से कोई लेना देना नहीं था। वो अपने आध्यात्मिकता में जीते थे और साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स करके नए नए इन्वेंशंस बनाते थे। और अब टेस्ला के नाम पे आपने सुना होगा कि इलेक्ट्रिक कार भी आ रही है, तो इलेक्ट्रिक कार तो बहुत पहले बन गई थी और उसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री भी है, who killed the electric car, अगर आप देखना चाहें, उसमें मेल गिब्सन भी है।
जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से उन्होंने एक बहुत ही बढ़िया इन्वेंशन इलेक्ट्रिक कार को यूज़ करना शुरू किया, लेकिन अचानक से ही गवर्नमेंट के कुछ लोग इन्वॉल्व हुए और वो सारी की सारी कार्स वापस उठा ली गई। आज की डेट में कुछ लोगों के पास इलेक्ट्रिक कार है, बट वो बहुत एक्सपेंसिव है। जो उस वक्त बनाई गई थी वो इतनी एक्सपेंसिव नहीं थी, क्योंकि वो आम जनता को दिमाग में रख के बनाई गई थी और टेस्टिंग के तौर पे कुछ लोगों को शुरुआत में ख़रीदने को मिली थी, लेकिन अचानक से ही एक एक करके हर व्यक्ति के घर से वो कार ज़बरदस्ती उठा ली गई। और क्योंकि मेल गिब्सन उस वक्त हॉलीवुड के बहुत बड़े स्टार हैं, तो उनका इस मूवी में होना ये दिखाता है कि वो इस तरह की चीज़ों के अगेंस्ट थे। आगे जाके मेल गिब्सन बैंकरप्ट हो गए, उनको इतनी फिल्में नहीं मिली। तो उससे ये भी पता चलता है कि मोस्टली ये जो हॉलीवुड और बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज़ होते हैं, ये भी एक तरह के पपेट्स ही होते हैं, जो कि इल्यूमिनाती या इस तरह की जो जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उन लोगों का काम करते हैं। बड़ी बड़ी जो मीडिया कंपनीज़ होती है या बड़े मीडिया कंपनीज़ भी एक्चुअली उन्हीं के अंडर ही होती हैं। ऐसा नहीं है कि मीडिया भी आ, कोई इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, उनको भी उन्हीं को मानना पड़ता है जो कि सत्ता में होते हैं या जो कि आपकी मल्टीनेशनल कंपनीज़ के ओनर होते हैं। कभी किसी ने शायद इस बात के ऊपर ध्यान नहीं दिया होगा कि ये जो छोटी छोटी चीज़ें बिकती हैं, जैसे गुटखा, तंबाकू, पान, सुपारी, इनके पैकेट्स मुश्किल से सात आठ रुपए के आते हैं दोस्तों, लेकिन बहुत से लोग खरीदते हैं। हो सकता है कि भारत की डेढ़ करोड़ या 1.5 बिलियन जनता के में से एक बिलियन, चलो ना भी सही, उसमें से लगा लीजिए फिफ्टी परसेंट शायद इस तरह की चीज़ों का सेवन करते हैं, और वो ज़्यादातर गरीब लोग होते हैं, निचले तबके के लोग होते हैं, क्योंकि उनको सस्ते नशे करने होते हैं दोस्तों। अब जो अमीर लोग हैं वो तो महंगी शराब पी सकते हैं, महंगी सिगरेट पी सकते हैं, महंगे नशे कर सकते हैं, गरीब आदमी क्या करे, तो वो सस्ते नशे करते हैं। और इनके भी नशे होते हैं, तभी तो कितनों के दांत खराब हो जाते हैं, कितनों को आदत लग जाती है, हमेशा अपने मुंह में एक डाल के रखते हैं वो। तो ये जो इतनी इनकम होती है, ये कौन किसकी होती है? जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं वो तो फिर भी आपको दिखाई देते हैं, जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो तो फिर भी आपको दिखाई देते हैं, लेकिन ये जो इतनी बड़ी बड़ी इनकम करने वाले इन इंडस्ट्रीज़ के या इन प्रोडक्ट्स के मालिक होते हैं, आपने कभी उनको देखा आज तक? आप सोचिए, बड़े से बड़ा एक्टर हो या एक्ट्रेस हो, अंत में उनको भी वही काम करना होता है जो एक गरीब आदमी कर रहा है। सोचिए कैसे बड़े बड़े एक्टर्स विमल पान मसाला का ऐड करते हैं, कच्चे बनियान का ऐड करते हैं, घर घर की सामान बेचते हैं, मैगी बेचते हैं, तो उनमें या एक नॉर्मल दुकानदार में क्या फ़र्क है? फ़र्क यही है कि उनको मोटी फीस मिलती है लोगों को बहकाने के लिए, गुमराह करने के लिए, या उन्हीं के प्रोडक्ट्स खरीदिए खरीदिए जो ये एडवर्टाइजमेंट दे रहे हैं। और एक नॉर्मल आदमी भी वही काम कर रहा है, एक पान वाला भी पान सुपारी बेच रहा है, और एक बड़ा प्रचलित अभिनेता या अभिनेत अभिनेत्री या अभिनेता भी वही सामान बेच रहे हैं। फ़र्क कोई नहीं है इन सब लोगों में।
तो दोस्तों ये सारी बातें मैं आपसे इसलिए शेयर करती हूँ क्योंकि एज अ Twinflame आपको बड़ा ही जागरूक होना होता है या फिर आप जागरूक हो जाते हो। एक ऐसा समय होता है जब आप एक लिम्बो स्टेट में जी रहे होते हो, उस टाइम आपकी रिकग्निशन हुई नहीं होती है, ठीक है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि जब वो डीएम से मिलते हैं तब रिकग्निशन होती है, ऐसा भी नहीं है। डीएम से मिलने से पहले या डीएफ से मिलने से पहले ही रिकग्निशन अंदर मन में जागृत हो जाती है। इंसान ये कहता है कि मुझे सिर्फ सत्य की तलाश है और मुझे सच्चा प्यार ही चाहिए। अब जो ये दुनिया में ढोंग चल रहे हैं प्यार के नाम पे, मुझे ये नहीं चाहिए। बहुत हुआ ये, बहुत कर लिए रिलेशनशिप्स, बहुत दुख उठा लिया, बहुत दिल तोड़वा लिया। यहाँ पे तो सब लालची हैं, सब मतलबी हैं, सबको सिर्फ पैसे ही चाहिए या सबको टाइम पास करना है, पार्टीज करनी है, नाचना गाना करना है। सारा दिन नाचो गाओ तो सही हो, अगर थोड़ी देर कोने में बैठ जाओ चुपचाप तो सही नहीं हो, बोरिंग हो जी आप तो, ठीक है। तो दोस्तों twin flames, star seeds, light workers, ascensioners, इनकी प्रवृत्ति होती है ये अपने ऊपर काम करना चाहते हैं, ये अपने आप में हमेशा एक इम्प्रूवमेंट लाना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि जो ये डीप रूटेड प्रोग्रामिंग की जाती है बचपन से ही, जो आपके परिवेश में होती है, आपके माता-पिता के द्वारा होती है, आपके दादा दादी के द्वारा होती है, एंसेस्टर्स के द्वारा होती है, जनरेशन के द्वारा होती है, इसमें आपको अच्छी चीज़ें भी मिलती हैं और बुरी चीज़ें भी मिलती हैं। कुछ आदतें आपको जो जनरेशन ऑन जनरेशन आपको दी जाती है वो बड़ी अच्छी होती है। कोई बहुत बढ़िया चीज़ आपके दादा परदादा करते होते हैं, लेकिन कोई ऐसे भी होते हैं जो बहुत जघन्य अपराध करते हैं, तो उसका भी जो बीज होता है वो डीएनए के अंदर स्टोर हो जाता है और वो वूम्ब के थ्रू, माता पिता के स्पर्म और एग के थ्रू और वूम्ब के थ्रू, और वूम्ब में जब बच्चा होता है यानी कि माँ के गर्भ में जब बच्चा होता है तो उसकी जो प्रोग्रामिंग माता के दिमाग में जो भी चल रहा होता है वो बच्चे को उसके अंदर ज़रूर वो बातें जाती हैं, वरना अभिमन्यु कैसे चक्रव्यूह को तोड़ता। और आपको ये लगता है शायद ऐसा नहीं होता आज की दुनिया में, क्यों नहीं होता? बिल्कुल होता है। हमारे जो बड़े बूढ़े हैं वो भी कहते हैं कि जब बच्चा पैदा होए तो माँ को हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए। किसी बच्चे के जन्म से पहले अगर माँ का कलेश होता है सारा टाइम, वो सारा दिन चिंता करती है, नेगेटिव थिंकिंग करती है, ठीक से खाना नहीं खाती है और बीमार होती रहती है, लड़ाई झगड़ा में बहुत ज़्यादा फंसी पड़ी होती है, पति का उसे प्यार नहीं मिल रहा होता या जो भी कोई रीज़न होता है, या वो खुद ही ऐसी होती है, वो खुद ही कलेशी होती है, उसका खुद ही नेचर होता है कलेश करना, और खुद ही हो सकता है एक बच्चे के जन्म में उसने ऐसा ना किया हो, हो सकता है दूसरे के जन्म में उसने ऐसा किया, तो दोनों बच्चों का नेचर बिल्कुल ऑपोजिट होएगा। एक बच्चा संतुष्ट होएगा, कंटेंट रहेगा, दूसरा ऐसा नहीं रहेगा, ठीक है।
और कई बार ऐसा होता है कि वो नियति पे भी बेस्ड होता है कि एक बच्चे की किस्मत ही ऐसी है, तभी तो कहते हैं कि पूत का पैर पालने से ही दिख जाता है, राइट। तो एक बच्चे का जो किस्मत वो ऊपर से लिखवा के आया है, जो कि जपजी साहब पाठ में भी आप सुनेंगे बड़ा क्लियरली लिखा गया है कि ऊपर से हम लिखवा के आते हैं। तो बच्चा लिखवा के आया है तो जब वो माँ के गर्भ में होगा तो उसको एक सर्टन माहौल मिलेगा ही मिलेगा। अब इसमें अच्छा भी होता है और बुरा भी होता है। बुरा क्यों होता है दोस्तों? बुरा होना कोई इतनी बुरी बात नहीं है। हम लोगों की एक प्रॉब्लम है कि जब भी हमारे साथ कुछ बुरा होता है ना तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। परेशान शब्द का मतलब क्या है? जब आप उसकी शान से परे हो जाते हैं तब आप परेशान हो जाते हैं। तो परेशान नहीं होना चाहिए। कहना भी आसान है दोस्तों, करना बहुत मुश्किल है। इसके लिए बहुत सालों की निरंतर प्रैक्टिस, ध्यान, mental work, inner work, open रहना, अवेयर रहना और डरना नहीं। सबसे ज़्यादा जो सबसे बड़ा दुश्मन है ट्विन फ्लेम जर्नी में किसी भी ट्विन फ्लेम का, वो है डर। और डराने के लिए बहुत से लोग आते हैं या बहुत सी सिचुएशन आती है जो आपको इस जर्नी में आगे बढ़ने नहीं देती, आपको एक जगह पे रोक देती है। ये कहना भी सही होगा कि हम सब लोग, वैसे तो हम सब आत्मा हैं, शरीर इस वक्त शरीर के अंदर है, लेकिन हम आत्मा हैं और ये शरीर भी हमको एक बहुत लिमिटेड टाइम के लिए मिलता है। लोग ये बात पता नहीं क्यों भूल जाते हैं कि उन्हें एक ना एक दिन मरना ही है। आपने, मैंने, यहाँ जो आया है उसने जाना ही जाना है, सबने एक ना एक दिन राख होना ही होना है। तो क्यों ना इस समय को अच्छी चीज़ों में हम इन्वॉल्व रहें, अपने आप को भी रखें और अच्छी चीज़ें करें, सही चीज़ें करें। अगेन अच्छा बुरा सिर्फ समझाने के लिए मैं अच्छा कह रही हूँ, लेकिन बात है सत्य और असत्य की। अगर आप सत्य में हैं तो कई दफ़े ऐसा होगा कि आपके साथ बहुत मुसीबत आएगी, आपके अगेंस्ट बहुत लोग हो जाएंगे, ये ऐसा होता ही है। क्यों मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि हम एक आत्मा है जैसा मैंने कहा, और हमारा जो शरीर होता है ना ये इतना हंड्रेड परसेंट स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, तो हमें हमारे ऊपर हमेशा किसी ना किसी और शक्ति का भी साया रहता है। जब हम ध्यान जाप करते हैं तो हम अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं। नाम सिमरन करने से, इनर वर्क करने से हम अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं। और ये बहुत ही साइंटिफिक चीज़ है, लेकिन इसको कई लोग बना देते हैं बाबा जी वाला टॉप टॉपिक है ये तो, अरे क्या तुम सन्यासी बन रहे हो, क्या तुम तपस्वी बन रहे हो। ऐसा नहीं है दोस्तों। पहले के जो लोग थे त्रेता युग में, सतयुग में, इवन द्वापर में भी जो लोग रहते थे वो इनर वर्क डेली करते थे, सुबह उठते के साथ। तभी कहते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में उठ के वो सबसे पहले भगवान को याद करते थे या कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी करते थे जिससे कि उनका जो मन है वो फोकस्ड रहे, क्योंकि आगे दिन भर में ना जाने क्या क्या होने वाला है और कैसी कैसी गतिविधियों में हम जाने वाले हैं।
क्योंकि कलयुग में क्या होता है, राक्षसों का पलड़ा भारी होता है। कलयुग में राक्षस भारी होते हैं तो एक आम आदमी के ऊपर भी राक्षस का साया भारी होता है। इसीलिए मीडिया में जो भी आप चीज़ें देखते हो, जो भी गंद आप देखते हो, वो आप उसका अनुसरण करते हो, ठीक है। आजकल तो ये हाल हो गया है, पहले तो लोग आ, सिर्फ घरों में नाच गाना करते थे, शादियों में, पार्टियों में डांस करते थे। आजकल तो लोगों ने मंदिरों में भी बॉलीवुड गानों पे नाचना शुरू कर दिया। और सिर्फ आदमी नहीं, औरतें ऐसा कर रही हैं। अगर आदमी करते तो चलो आप कहते कि आदमी तो है ही ऐसा, या अगर जवान लड़के लड़कियां ऐसा करते हैं तो आप न जाने कैसे कैसे उन पे लांछन लगाते हैं। आजकल तो मतलब कि बुजुर्ग औरतें भी, ऐसी औरतें भी जिनके बच्चे हैं, बड़े बड़े बच्चे हैं, जिनको अपने बच्चों को सही दिशा दिखानी चाहिए, वो भी इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं। तो भगवान की भक्ति कोई नहीं कर रहा दोस्तों, भगवान की भक्ति कोई नहीं कर रहा, सिर्फ यहाँ पे टाइम पास कर रहे हैं। Twin flame, star seeds, ascensioners यहाँ पे क्यों आए हैं, लाइट वर्कर्स यहाँ पे क्यों आए हैं? ताकि वो सही चीज़ करें, वो सत्य का साथ दें। वो जो जितना भी ये भ्रम आपको दिख रहा है, इल्यूजन डिल्यूजन दिख रहा है ना, जिन एक्टिविटीज़ को करके लोगों को लगता है वाह मैं कितना ग्रेट हूँ, मैं कितना महान हूँ, एक्चुअली वो एक्टिविटीज़ ही उसके पतन का कारण है। इसीलिए अभी फ़र्क नहीं पड़ेगा उनको, अभी तो वो जो करना चाहे कर रहे हैं, लेकिन जब उनका अंत समय आ जाएगा, अंत समय आता है तो कहते हैं हमें इसका मुंह देखना है, हमें उसका मुंह देखना, मरना कोई नहीं चाहता। जो शेर होता है, शेर और शेरनी जो होते हैं, वो मरने से कभी नहीं डरते। कहते ठीक है मौत आनी है तो आएगी, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन में वैसे काम ही नहीं किए होते। मरने से वो डरते हैं कि जो कहते हैं कि अरे मैंने तो ये करा था, वो करा था, अब मुझे तेल की कढ़ाई में तला जाएगा, ठीक है। तो इनर वर्क करने से आप अपने आप को उन राक्षसी और असुरी शक्तियों से प्रोटेक्ट करते हो। उन असुरी शक्तियों का जो चमक धमक वाला जीवन होता है ना, उस उसका आप पे प्रभाव नहीं पड़ता। क्यों रावण ने सोने की लंका बनाई थी दोस्तों? वो भी कुटिया बना के रह सकता था, उसकी लंका में भी सब कुटिया बना के रह सकते थे। सोने की लंका बनाना, उड़न कठोले में घूमना, सबकी पत्नियां, सुंदर सुंदर पत्नियां रखना, बहुत सारी पत्नियां रखना, और अगर फिर भी उसके बावजूद भी उसका पेट नहीं भरता था, कोई और पसंद आ गई, कोई और दिख गई तो उसे उठा के ले आना, ज़बरदस्ती उसके साथ रेप कर देना या कोई ऐसी ओछी हरकत कर देना। क्यों वो ये सब करता था? ये चमक धमक का जीवन हमें वो क्यों दिखाता था? ताकि एक आम आदमी उसकी सोने की लंका की चमक देख के उसकी आंखें चुंदिया जाएं दोस्तों, वो अपना सर पैर ही भूल जाए और वो राक्षसों की तरह फिर राक्षसी हरकतें करने लगे। तो राक्षस हमेशा आपको चमक धमक दिखाते हैं, क्योंकि राक्षसों का ये गुण है, उनके पास ये होता ही है, वो इसे अर्जित करना जानते हैं, ठीक है। कोई बड़ी बात नहीं है, पैसा तो कोई भी कमा सकता है, पैसा तो एक प्रोस्टिट्यूट भी कमा रही है ना दोस्तों, एक स्मगलर, डॉन, चोर, लुटेरा भी कमा रहा है। तो पैसा कमाना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात है सत्य की राह पे चलना, सही चीज़ करना और किसी से ना डरना। तो ये आप जो इनर वर्क करते हो, ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए करते हो इन राक्षसों से।
और कई राक्षस तो आपको सामने दिख जाएंगे क्योंकि उनके अंदर राक्षसी एनर्जी है ना, तो उनकी राक्षस उनके अंदर हमेशा काम करता रहता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ लोग या कुछ शक्तियां ऐसी होती हैं जो दिखाई भी नहीं देती हैं, वो किसी शरीर के रूप में नहीं होती हैं, वो बस आसपास मंडरा रही होती हैं। जहाँ पे उनको लगता है यहाँ पे मैं कुछ कर सकता हूँ काम अपना, कुछ कांड करके जाऊँ मैं यहाँ पे, तो वो कर देते हैं कोई बुरा कांड। तो बाइबल जैसी बुक में भी लिखा है कि जब कहीं पे कलेश होता है तो शैतान खड़ा होके देखता है और हंसता है, कोने में शैतान खड़ा होता है और खुश हो रहा होता है। तो अलग-अलग धर्मों ने भी इसको कैप्चर करने की कोशिश करी है, इस तरह की बातों को बताने की कोशिश करी है, लेकिन फिर वही बात है, लोग अच्छे और बुरे में फंस जाते हैं। अगर आप किसी राक्षस का सामना करते हैं, ट्विन फ्लेम्स को तो हमेशा बैटल फील्ड में रहना ही पड़ता है। काफ़ी साल पहले तो वो बैटल फील्ड में ट्रेंड होते हैं, जब पैदा होते हैं, छोटे होते हैं, उनके जो अपने जन्मजात गुण होते हैं या जो वो ऊपर से लेके आए होते हैं वो उनके अंदर होते ही होते हैं, डरते नहीं हैं इतनी आसानी से किसी से। लेकिन तब वो लिम्बो स्टेट में होते हैं और वो मटीरियलिस्टिक चीज़ों के लिए ज़्यादा लड़ रहे होते हैं। जब धीरे धीरे उनकी आंखें खुलती हैं, उनकी अवेकनिंग होती है, पहली स्टेज रिकग्निशन की जब जागृत हो जाती है उनके अंदर, तब उनको लगता है कि नहीं, मुझे सच्चाई से ही जीना है। तो आप अगर उनके सामने वन बिलियन डॉलर का भी कोई ऑप्शन दे देंगे ना कि भाई किसी बिलियनियर से शादी कर लो, इससे शादी करके तुम बहुत अमीर हो जाओगे या हो जाओगी, वो शायद नहीं करेंगे। कहेंगे नहीं, मुझे बिलियन डॉलर्स का मैं क्या करूँगा, भले ही जेब में उस वक्त पैसे ना हो, भले ही वो उस वक्त बहुत लुक्रेटिव ऑफर लग रहा हो, लेकिन वो नहीं करेंगे। अगर कोई लुक्स के पीछे कहे करने के लिए तो भी नहीं करेंगे, अगर कोई पावर के लिए कहे तो भी नहीं करेंगे, फेम और नेम के लिए कहे तो भी नहीं करेंगे। वो नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे। कई लोग उनको कहेंगे तुम ये क्या कर रहे हो, अपना नुकसान कर रहे हो, वो नहीं मानेंगे, क्योंकि वो अंदर से जाग चुके हैं। उनको पता है कि आज अगर मैंने ये झूठा फैसला उठा लिया, ये झूठा कदम ले लिया, तो आगे जाके मैं अपने भगवान को क्या मुंह दिखाऊंगा। ऊपर तो मुझे जाना ही है, वहां जाने से तो कोई नहीं बचने वाला, आज नहीं तो कल मौत तो आनी ही है दोस्तों। तो इस मौत के, मौत भी कोई ऐसी बुरी भयानक चीज़ नहीं है, ये भयानक उनके लिए बन जाती है जो जीवन में सारे काले काम करते हैं, गलत काम करते हैं और कभी भी सच का साथ नहीं देते, झूठ का साथ देते हैं, मटीरियलिस्टिक लाइफस्टाइल में ज़्यादा पड़े रहते हैं और दूसरों को त्रासदी देते हैं, तड़पाते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि ट्विन फ्लेम्स भी काफ़ी दफ़े बहुत तड़पते हैं, उनको भी सफ़र सफरिंग दी जाती है क्योंकि वो अलग होते हैं। उनकी बचपन से ही आदत होती है सच का साथ देने की, इतनी आसानी से वो ना प्रोग्राम नहीं होते, तो उनके लिए ज़बरदस्ती की प्रोग्रामिंग भी करनी पड़ती है। जैसे कि उनको इग्नोर किया जाता है, उनको पनिश किया जाता है, स्कूल में भी उनको बुली किया जाएगा, टीचर्स भी शायद उनको पसंद नहीं करेगी, खासतौर से वो टीचर जो बिल्कुल भी आध्यात्मिक नहीं है। अगर कोई आध्यात्मिक अध्यापक मिल जाएगा तो उनके वो फेवरेट बन जाएंगे, अगर कोई सच्चा व्यक्ति मिल जाएगा तो उन्हें ज़रूर सपोर्ट करेंगे। लेकिन ऐसे लोग कम होते हैं दोस्तों। मछली आपको मछलियाँ आपको समुद्र में बहुत मिल जाएंगी, लेकिन सीपियाँ आपको कब मिलेंगी? तो उन सीपियों को चुनने का काम भी उनको बचपन से ही सीखना पड़ता है। कभी कभी उनके रास्ते में अच्छे लोग आ जाते हैं, लेकिन बुरे ही अधिकतर ज़्यादा आते हैं। तो बचपन उनका पूरा एक ऐसा बैटल फील्ड में रहता है, काफ़ी उनको पेन सहना पड़ता है क्योंकि उनको इतना साथ नहीं मिलता जो कि शायद एक गलत व्यक्ति को ज़्यादा मिल जाएगा। या अगर उनको भी लगता है कि अगर मैं गलत काम करता हूँ या बिलो द एवरेज हरकतें करता हूँ तो मुझे सब एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन जब मैं कोई अच्छा कार्य करता हूँ, उत्कृष्ट काम करता हूँ, या मैं कोई बहुत ही स्पिरिचुअल पाथ में चलने लग जाता हूँ, मैं बचपन से ही रामायण महाभारत ध्यान करने लग जाता हूँ, तो मुझे कहते हैं अरे ये बेटे बेटे को क्या हो गया, ये बिटिया को क्या हो गया, ये तो सन्यासी ना बन जाए, अरे हट क्या कर रही है, पागल हो गई है क्या, चल चल, ये तेरे बच्चे ही तुम्हारे मतलब का काम नहीं है, अभी तुम बहुत छोटे हो, अभी तुम ध्यान दो, अपनी पढ़ाई लिखाई करो। वो बच्चा, वो बालक या वो बालिका असली पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन उनको असली पढ़ाई करने से खुद माता पिता रोक रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखिए माता पिता भी विक्टिम ऑफ विक्टिम है, वो भी डरते हैं, उनको डर लगता है कि अगर मेरी औलाद ऐसी निकल गई, एक सन्यासी औलाद, एक तपस्वी औलाद, एक योगी योगी या योगिनी को मैंने अगर पैदा कर दिया तो आगे जाके मेरा क्या होगा, मेरा तो बंटाधार हो जाएगा, मुझे कोई एक्सेप्ट ही नहीं करेगा पूरी सोसाइटी में, या मेरे पास कभी धन नहीं आएगा। कईयों के बच्चे बड़े ईमानदार होते हैं, लेकिन माता पिता करप्ट होते हैं। माता पिता किसी गवर्नमेंट जॉब में होते हैं या किसी हाई पोजीशन में होते हैं, कोई ना कोई सरकारी काम ऐसा कर रहे होते हैं जिसमें कि माता पिता को एक प्लेटफॉर्म मिला गया होता है, लेकिन वो उसमें रिश्वत लेते हैं, घूस लेते हैं, कभी किसी के काम नहीं आते, किसी की मदद नहीं करते। कुछ तो ऐसे लोग होते हैं सरकारी नौकरी में, उसको भी वो नाइन टू फाइव की तरह ही देखते हैं कि सुबह जाना है मुझे नौ बजे, पाँच बजे मुझे घर आना है और मुझे सैटरडे संडे की छुट्टी चाहिए और मुझे सैलरी टाइम पे चाहिए, बस मुझे किसी का कोई काम वाम नहीं करना। अगर मेरा बॉस ऊपर रिश्वत ले रहा है तो मैं भी ले लेता हूँ, क्या हो गया फिर इसमें, कहीं किसी का नुकसान हो जाए उससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कहीं ना कहीं ये हमारे डीएनए में आ जाता है। अब अगर आप ऐसे माता पिता की संतान हो तो आपकी अपने ही माता पिता से कभी बनेगी नहीं, या दूसरे भाई बहनों से कभी बनेगी ही नहीं, क्योंकि आपको लगेगा कि यार ये तो ईमानदार है ही नहीं, और आप एकदम कड़ी कड़े और अड़ियल ईमानदार हो। कई बच्चे ऐसे होते हैं पैदा होते के साथ नॉनवेज खाने से मना कर देते हैं, मांस नहीं खाते, वो खा नहीं पाते, माता पिता को ही मना कर देते कि हम नहीं खाएंगे, फिर भी माता पिता उनको ठूस ठूस के खिलाते हैं। और मेरी जान पहचान में ऐसे बहुत से बच्चे हैं कि अगर तू मांस नहीं खाएगी, चिकन मटन नहीं खाएगी तो तेरे शरीर में प्रोटीन कैसे आएगा, तेरे शरीर में शक्ति नहीं आएगी, तू तो दुबली पतली रह जाएगी या दुबला पतला रह जाएगा। दरअसल माता पिता ने कभी फूड साइंस की पढ़ाई करी ही नहीं है, उनको कौन कराएगा पढ़ाई? वो भी अगेन जैसा मैंने कहा विक्टिम्स ऑफ विक्टिम्स होते हैं, जैसा उनको सिखाया गया वैसा वो आगे फॉरवर्ड कर रहे हैं। तो जब भी किसी भी एक आप कह सकते हैं पीढ़ी में एक कहते हैं ना जैसे सात पुश्तों की पीढ़ी होती है, ऐसे एक पीढ़ी में कितनी भी पुश्तें हो सकती हैं, दस, ग्यारह, सात, आठ, उसमें अगर कोई एक ऐसा बच्चा पैदा हो जाए, कोई एक भी अगर ऐसा पैदा हो जाए और वो अपना Inner वर्क कर ले तो वो बहुतों की मदद कर देता है। इसका मतलब ये नहीं कि वो सबको सुधारने के लिए आया है, पहले वो खुद को ही सुधारेगा और वो अपना इकोसिस्टम अलग बनाएगा या बनाएगी। तो ये जो एनर्जी है अनीमा और अनाइमस एनर्जी, यानी कि मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी, यानी कि यिन यांग एनर्जी, ईदा नाड़ी और पिंगला नाड़ी, ये जो दोनों हमारी नाड़ियां हैं ये हमारी सुषुम्ना नाड़ी से जुड़ी हुई हैं। इसी से एनर्जी का संचार होता है और इस एनर्जी के संचार को बिना Inner वर्क के आप कंप्लीट नहीं कर सकते। बचपन में जब आप पैदा होते हो तब ये चल रही होती है, लेकिन हो सकता है दो तीन साल के बाद, चार पाँच साल के बाद कोई ऐसी घटना हो जाए, कोई सेक्सुअल अब्यूज हो जाए, कोई सेक्सुअल मिसकॉन्डक्ट बच्चा देख ले, या कोई बुलिंग हो जाए, या कोई ट्रॉमेटिक एपिसोड हो जाए, या माता पिता हद से ज़्यादा मार पिटाई करते हो बच्चे की, उसको फोर्स करते हो कि तुम ऐसा करो, वैसा बोलो, ऐसा करो, ऐसे नाचो, ऐसे गाओ, आ, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, कहीं फैमिली में ही ऐसे लोग होते हैं। तो ऐसा जब होता है तो ट्विन फ्लेम्स के साथ नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ बहुत ज़्यादा देखा गया है, सेक्सुअल अब्यूज़ बहुत ज़्यादा देखा गया है, इग्नोर किया जाता है उनको, निग्लेक्ट किया जाता है उनको। और कुछ ऐसे होते हैं जिनको हद से ज़्यादा लाड प्यार दे दिया जाता है, हद से ज़्यादा होते वो भी सही हैं या जैसे भी होते हैं वैसे होते हैं, लेकिन उनको इतना पैम्पर किया जाता है कि वो पैम्पर होने की वजह से कमज़ोर हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा को डिपेंडेंट हो जाते हैं। वो अपने आप भी बहुत चीज़ें कर सकते हैं अगर उनको करने दी जाए, लेकिन माता पिता हद से ज़्यादा लाड प्यार में उनको रखते हैं, हद से ज़्यादा प्रोटेक्ट करते हैं, उनको कुछ भी नहीं करने देते, उनको बिस्तर से उतरने भी नहीं देते, ब्रश भी बेड पे ही करवा लेंगे उनका बस चले तो। ऐसे भी माता पिता होते हैं। तो इतना ज़्यादा जब प्यार मिलता है तो वो बच्चा जो होता है वो काफ़ी सालों तक दूसरे पे आश्रित रहता है, ना खुद कमा धमा पाता है, ना खुद कुछ अच्छा काम कर पाता है। तो दो तरह के केसेस देखे, एक वो जिनको बिल्कुल सपोर्ट नहीं मिलता और एक वो जिन्हें अत्यधिक सपोर्ट मिलता है, वो भी बर्बाद ही हो जाते हैं। तो ट्विन फ्लेम जर्नी में जब आप आते हो तो आपको अपने ऊपर इन सारे ट्रॉमाज, अब्यूजेस, इन सारी एनर्जीज, नार्सिसिस्टिक एनर्जीज, इन सब का आपको हल निकालना होता है, सोल्यूशन निकालना होता है अपने ऊपर काम करके। और इसको करने का एक ही सबसे बढ़िया तरीका है, वो है सोर्स इंटीग्रेशन। जब तक आप सोर्स इंटीग्रेशन नहीं करेंगे दोस्तों, तब तक कुछ भी नहीं हो सकता। यूनियन तो बहुत दूर की बात है, आप रनर चेजर डायनामिक में ही फंस के रह जाते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जो रनर चेजर, चेजर डायनामिक में सालों साल निकाल देते हैं, चलता ही रहता है। कई लोग ऐसे होते हैं जो किसी फॉल्स ट्विन से मिल जाते हैं, जो उनका धन भी ले लेता है, उनकी जवानी, उनके शरीर, उनकी हर चीज को लूटता है वो, या लूटती है, दोनों जेंडर्स में ये देखा गया।
और कुछ नहीं उनके अंदर छोड़ते। जब कुछ नहीं बचता तब उनका पिंड छोड़ते हैं। और हो सकता है कई बार उनके छोड़ने के बाद उस आघात से, उस धक्के से भी एक किसी बंदे की रिकग्निशन स्टार्ट हो जाती है। या रिकग्निशन पहले हो चुकी होती है, लेकिन क्योंकि हंड्रेड परसेंट नहीं हुई होती है तो वो एक फॉल्स ट्विन को अट्रैक्ट कर लेते हैं अपनी लाइफ में और वो एक ये बेकार का खेल खेलते रहते हैं। तो रिकग्निशन के बाद जब टेस्टिंग और क्राइसिस आती है तो टेस्टिंग और क्राइसिस से कभी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि जीवन का मतलब ही टेस्ट देना है। टेस्ट देना, क्राइसिस में फंसना, फिर उससे निकलना, यही तो यही तो करने हम आए हैं। इससे क्या डरना दोस्तों? अगर आप सही हो एज अ Twinflame अगर आप सही हो, सही दिशा में चल रहे हो तो आपके रास्ते में राक्षस तो आएंगे ही आएंगे, फिर क्या करोगे? उनको आपने देखना है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप ही के अंदर कोई ना कोई वोल्केनिक इरप्शन है जो होने वाला है, आप ही के अंदर एक द्वंद्व चल रहा है, वो आप ही के द्वंद्व की एनर्जी से शक्ति पाके आ रहे हैं। ठीक है, जो आपके साथ बचपन में अब्यूज हुआ है, किसी भी तरीके का abuse, physical abuse, mental abuse, sexual abuse, financial abuse, कई दफे ऐसा होता है कि ट्विन फ्लेम्स पैदा होते हैं अच्छे घर में, लेकिन बाद में उनके घर में नेगेटिव थिंकिंग की वजह से बहुत ज्यादा पॉवर्टी आ जाती है। घर में ऐसे लोग बहुत ज्यादा हो जाते हैं जो बात बात पे कहते हैं पैसा नहीं है तो कुछ नहीं, पैसा पैसा पैसा। उनका, उनकी सुबह और उनकी रात पैसे की चिंता से ही शुरू होती है, पैसे की चिंता में ही खत्म होती है। अगर पैसा नहीं है तो उनके हिसाब से कोई आदमी आगे बढ़ ही नहीं सकता। उनके हिसाब से कोई स्पिरिचुअल ग्रोथ मैटर नहीं करती, उनके हिसाब से सच्चाई मैटर नहीं करती, उनके हिसाब से डिवोशन डेडिकेशन भी मैटर नहीं करती। अगर ऐसे लोग डिवोशन और डेडिकेशन करते भी हैं भगवान की, तो वो भी शायद इसीलिए करते हैं कि वो उनको पैसा मिल जाए, या फिर उनको आगे जाके स्वर्ग में एक टिकट मिल जाए वीआईपी जोन में, या फिर कोई ना कोई उनकी उसमें एक चाहत जरूर होती है। इसका पता कैसे चलता है कि ऐसे लोग भी डरते, डरपोक बहुत होते हैं, सच के सामने नहीं खड़े हो पाते। जब कुछ भी ऐसा कोई प्रॉब्लम आता है तो वो सबसे पहले भागना चाहते हैं वहां से, या फिर सबसे पहले अपने आप को सिर्फ प्रोटेक्टेड करेंगे और बाकी सब जाए भाड़ में। ठीक है, तो इसीलिए इतनी देखिए डीपली हम इन चीजों को स्टडी करते हैं। अगर हमको इन बातों का इतनी डीपली पता है या हम इन बातों को समझ सकते हैं, हम ये देख सकते हैं कि कौन सच्चा है और कौन नहीं है, और खुद में भी हमें वो झांकना है कि क्या मैं सच्चा हूं या मैं सच्ची हूं, क्या मैं ये अभिमान और अहंकार में आके कर रही हूं या क्या मैं ये सच्ची सेवा के भाव से कर रही हूं, या ये मेरे अंदर नेचुरली ऐसा आ रहा है। ये सवाल ट्विन फ्लेम्स को पूछने जरूरी हैं और ये सवाल वो तभी पूछ पाते हैं जब वो इनर वर्क करते हैं। जब इनर वर्क करते हैं तो ही सच्चे प्यार की उनको परिभाषा समझ में आती कि सच्चा प्यार है क्या, सामने वाला आपसे प्यार करता भी है या नहीं, जो भी आपके जीवन में है। और अगर आप भी उनके साथ जुड़े हुए हैं तो क्या आप सचमुच में उनसे प्यार करते हैं या आप भी किसी कोडिपेंडेंट एनर्जी की वजह से जुड़े हुए हैं।
तो इसीलिए दोस्तों इनर वर्क बहुत बहुत ज़रूरी है। <clears throat> आपको प्रोटेक्ट करने के लिए और आपको शक्ति देने के लिए, आपको भक्ति देने के लिए और आपको समृद्धि देने के लिए और आपको ये याद दिलाने के लिए कि आपका टाइम भी लिमिटेड है। तो हर दिन हर दिन आप अपना इनर वर्क कीजिए। असेंशन is a lifestyle. मेरी ये बात कई लोगों ने मुझे लिख के भेजी है कि मुझे आपका ये बहुत अच्छा लगा जब आप कहते हो असेंशन is a lifestyle, क्योंकि कई लोगों को ये बताया ही नहीं गया होता कि असेंशन is a lifestyle. उनको तो ये बताया गया होता है कि बस ऐसे करो वैसे करो, पैसे कमाओ। अगर आप लोगों के हिसाब से नहीं चलोगे तो आपको लोग बॉयकॉट कर देंगे। ऐसा भी कहा जाता है, इस तरीके का डर बिठाया जाता है कि आपको लोग बॉयकॉट कर देंगे। लेकिन आपको ये याद रखना है कि जैसे जैसे आप असेंशन करोगे, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे, आपको भी आपकी तरह के लोग मिलेंगे। पहले आपको आपकी तरह के लोग क्यों नहीं मिलते या दिखाई देते? एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताती हूँ। एक टाइम ऐसा था, मुझे साइकिलिंग करना बचपन में बहुत पसंद था, लेकिन due to some trauma, traumatic energy मैंने वो करना छोड़ दिया, बिल्कुल छोड़ दिया। वरना ऐस, ऐसा भी वक्त था कि मैं बिना साइकिल के कहीं आपको दिखाई नहीं देती थी। फिर कुछ सालों के बाद अचानक से मेरे मन में ये तीव्र इच्छा जागी कि मुझे साइकिलिंग करनी है, मुझे वापस से साइकिलिंग करनी है। सेहत के लिए भी अच्छा होता है और कुदरत के लिए, एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। गाड़ी चलाने से अच्छा दोस्तों आप साइकिलिंग कीजिए। अगर आपको आसपास कहीं जाना है, मार्केट में जाना है, कुछ खरीदना है, कोई सामान लेना है, तो आप अपनी साइकिल में जाइए। उससे आपका कोई प्रदूषण नहीं होगा, वो आपके एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है, आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है, आपकी लेग्स की बहुत अच्छी वर्कआउट होती है उससे, और आपके लंग्स की भी बहुत अच्छी वर्कआउट होती है। लेकिन वो एक साइकिल को आप ऐसे देखते हैं कई लोग कि यार ये तो एक सस्ता व्हीकल है, क्योंकि साइकिल व्हीकल तो सस्ता ही है, चाहे बहुत ही बढ़िया व्हीकल है लेकिन सस्ता व्हीकल है। गाड़ी बेटर है, अगर आप गाड़ी में जाते हो तो आपकी क्या शान है, क्या बात है, देखो वाह वाह वाह, बड़ी गाड़ी में जा रहे हैं, धुआँ करते हुए, पोल्यूशन करते हुए। भले ही जब आप गाड़ी चलाते हो आपको बैठना एक ही सीट पे होता है, लेकिन वो चार सीटें आपकी खाली रहती हैं, इतनी ज्यादा स्पेस आप सड़क पे वेस्ट करते हो। तो जब मैं साइकिलिंग पे वापस आने लगी तो मुझे ऐसा लगा कि खाली शायद एक मैं ही होंगी इकलौती, या मेरे जैसे बहुत ही कम लोग होंगे जो साइकिलिंग करते होंगे, या जो ये मैसेज देना चाहते होंगे कि <clears throat> एनवायरनमेंट के लिए साइकिल सबसे अच्छी, सबसे अच्छा वाहन आज की डेट में साइकिल है। हर घर में एक साइकिल होनी चाहिए आसपास जाने के लिए, और औरतों को खास तौर से साइकिल चलानी चाहिए, क्योंकि साइकिलिंग करने से औरतों की, हर एज की औरतों की हेल्थ में बहुत फायदा होता है दोस्तों। लेकिन ऑब्वियसली ऐसा लगा कि यार साइकिलिंग तो कौन ही करे, और सबने बोला अरे गाड़ी खरीदो तुम, गाड़ी खरीदो, तुम इतना पैसे कमा रही हो, अगर कुछ भी कर रही हो तो अच्छी चीज खरीदो।
तो मैंने बोला अभी मुझे गाड़ी खरीदने का मन नहीं कर रहा। कुछ कुछ दिनों पहले ही मैंने अपनी कार उस वक्त सेल आउट की थी और उस वक्त मैं यही सोच रही थी कि इलेक्ट्रिक कार्स आनी चाहिए, अगर इलेक्ट्रिक कार आ जाएगी तो कितना अच्छा हो जाएगा, ये सारी प्रदूषण की टेंशन ही खत्म हो जाएगी। लेकिन डीजल और पेट्रोल कंपनीज वाले ऑब्वियसली ऐसा नहीं होने देंगे। वो तो जब धरती पे तेल बिल्कुल ही खत्म होने लग जाएगा तो I think इनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा कि ये वो आ, करेंगे। अब बिजली बनाने के लिए भी आप कह रहे हैं ना कि सोलर एनर्जी का ही यूज़ करेंगे या नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करेंगे, क्योंकि इनके पास खुद ही रिसोर्सेज खत्म होते जा रहे हैं, ये खुद ही रिसोर्सेज का डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं, सिर्फ वो भी पैसों की खातिर और कैपिटलिज्म की खातिर। आप ये सोचिए कि, कि इनको क्या आपका पैसा वाकई में चाहिए? जो ऑर्गेनाइजेशन, जो भी फाउंडेशन या जो भी जो भी आप उसे नाम देना चाहें, ठीक है, जो भी गवर्नमेंट बॉडी हो गई, या मुझे तो ये भी लगता है कि गवर्नमेंट को भी कोई और ही चलाता है, गवर्नमेंट भी किसी के नीचे झुकी हुई है। जो खुद ही नोट छापते हैं, खुद ही कागज के नोट प्रिंट करते हैं, जिनके पास नोट छापने की मशीन है, उनको आपसे पैसे क्यों चाहिए? हम जब भी कुछ खरीदते हैं, हम जब भी बाजार जाते हैं, सामान लेते हैं, तो हम पैसे ही देते हैं ना। और अब ये सब कैशलेस होता जा होता जा रहा है, अब आपको नोट भी देने की जरूरत नहीं है। तो एक तरह से हम अपनी एनर्जी ही देते हैं हर जगह पे, एनर्जी का ही गिव एंड टेक होता है। तो जब आप ध्यान करते हो, सिमरन करते हो, इनर वर्क करते हो, आप भले ही धरती पे कोई भी काम कर रहे हो, लेकिन आपकी जो एनर्जी है उसे प्योरीफाई ऊपर वाला कर देता है, करते रहते हैं। तो उस वक्त जब मैं साइकिल लेके बाहर निकली सड़क पे, सुबह पाँच बजे का टाइम था, तो मैं हैरान रह गई पहले दिन ही साढ़े चार पाँच बजे इतने सारे साइकिलिस्ट मुझे दिखाई दिए। अब मान लो अगर मैं वो करती ही नहीं, सबकी बातों में आ जाती, घर वालों की, इधर उधर के दोस्तों की, रिश्तेदारों की, जो भी होते हैं कि साइकिल क्यों लेनी है, साइकिल लेके क्या फ़ायदा। तो अगर मैंने वो साइकिल नहीं ली होती उस वक्त तो मुझे कभी पता ही नहीं चलता कि सुबह साढ़े चार पाँच बजे बहुत से साइकिलिस्ट सड़कों सड़कों पे निकलते हैं। इवन दिन के टाइम पे भी ऐसा बहुत दफ़े हुआ कि मैं जानबूझ के साइकिलिंग करते करते कहीं पे गई और मैंने देखा कि यार बहुत लोग साइकिलिंग करते हैं। फिर धीरे धीरे मेरा इंटरेस्ट जागने लगा ई स्कूटर पे या ई बाइक्स पे या ई सारी जो इलेक्ट्रिसिटी वाली चीज़ें हैं, उसमें भी मुझे बहुत लोग नज़र आने लगे। तो ये समझ में आ गया कि जब आप कोई रियलिटी में स्टेप इन करते हो या जब आप कोई चीज़ करते हो ना, हो सकता है करने से पहले आपको बहुत डर लगता हो, लेकिन बाद में, या डर लगता हो या आपको ये बताया जाए कि ये बहुत ही स्टूपिड काम है, इसमें कोई आपकी मटीरियलिस्टिक वाहवाही नहीं होने वाली है, ठीक है, लेकिन करने के बाद आपको पता चलता है कि अरे वाह, ये लोग तो, ये काम तो बहुत लोग कर रहे हैं, मेरी तरह बहुत लोग सोचते हैं। ट्विन फ्लेम जर्नी में भी ऐसे ही होता है। जब ट्विन फ्लेम्स के ऊपर ये प्रॉब्लम्स आने लगती हैं तो वो सोचते हैं कि मैं क्या करूँ यार, मैं अकेला हूँ बिल्कुल, मेरा कोई नहीं है मुझे समझने वाला, सबको ऐसा ही करना है या वैसा ही करना है, अभी मैं ऐसी शादी नहीं कर सकता या अभी मैं वैसे प्रेम प्रसंग में नहीं पढ़ सकता या पढ़ सकती, या मुझे अभी ये दिक्कत आ रही है या वो दिक्कत आ रही है, जिसे मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ वो मुझे नहीं समझता या समझती, या जो भी ऐसी, या आपको करियर में बड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आप जिस ऑफिस में काम करते हो वहाँ पे सब करप्ट लोग रहते हैं, आप अपना बिजनेस खोलना चाहते हो लेकिन बिजनेस खोलने के लिए आपको सब कहते हैं कि विदाउट इन्वेस्टमेंट या विदाउट पैसा लगाए बिजनेस नहीं हो सकता, या कोई आप बुक लिखना चाहते हैं या कोई भी आप बड़ा काम करना चाहते हैं लेकिन आपके रास्ते में बहुत सारे रोड़े हैं, बहुत सारी अड़ंगियां हैं, बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, तो उन ब्लॉक्स को कैसे हटाएं, ठीक है, ये आप सोचना शुरू कर देते हो। रिकग्निशन के बाद आप सोचते हो कि मैं स्टेप लूंगा या लूंगी, मैं रुकूंगा नहीं या रुकूंगी नहीं। तो शुरू में तो ऐसा लगता है कि ट्विन फ्लेम शायद इकलौता मैं मैं होंगी होऊंगा या कोई एक आधा कोई मेरे जैसा होगा जिसको सच्ची सेवा करनी है, जिसको पब्लिसिटी भी नहीं चाहिए, जिसको धन भी नहीं चाहिए, जिसे कोई एनजीओ खोल के करोड़ों का फंड नहीं लेना, फिर भी कुछ करना है, कुछ करके दिखाना है। ऐसे ऐसे थॉट्स आपके मन में आते हैं। तो आप ये सोच के भी रुक जाते हो कि मेरे जैसा और कोई शायद मुझे मिलेगा ही नहीं, शायद मैं ही एक हूँ और मुझे ही ऐसे स्टूपिड ख्याल आते हैं, मैं क्यों नहीं नॉर्मल लोगों की जिंदगी जी लेता। तो इस ये भी एक द्वंद्व है जो अंतर मन में चलता है बहुत दिनों तक। लेकिन क्योंकि ये नेचुरल प्रोग्रेशन है, ये एक ऑटोमेटिक प्रोसेस है, एक बार कुंडलिनी जागृत हो गई तो हो सकता है वो थोड़े दिनों के लिए सो जाएगी, कुछ सालों के लिए सो जाएगी, हो सकता है एक बार आपका मूलाधारा में एक्टिवेशन हो जाएगी लेकिन उसके बाद रुक जाएगी। लेकिन फिर जब उसका टाइम आएगा, जब डिवाइन इंटरवेंशन होएगी, जब ग्रेस होएगी, तो फिर वो रुक नहीं पाएगी। वो तो आपको कुंडलिनी तो आपको अवेकन आगे करती ही जाएगी। और कुंडलिनी तो है ही डार्क मदर, वो तो आपको डार्कनेस के अंदर से ही निकालने के लिए आई है, तो डार्कनेस तो आपको फेस करनी ही पड़ेगी चाहे कुछ भी हो जाए। तो जब आप निकलते हो ना कुछ करने के लिए, कुछ सही करने के लिए, सत्य की तलाश में, खुद की तलाश में, प्रभु की तलाश में, परमात्मा की तलाश में, सोर्स इंटीग्रेशन में जब आप निकलते हो तो आपको बहुत लोग रोकेंगे, लेकिन आप निकल गए तो आपको पता चलेगा अरे बाप रे, यहाँ तो और भी लोग हैं मेरे जैसे। अब इस चैनल में ही आप देख लीजिए या हमारे इंग्लिश चैनल में आप देख लीजिए कितने लोग हैं, कितने कमेंट्स हैं। कौन सोचेगा कि इतने सारे लोग देश विदेश से ये इनर वर्क करें? किसने सोचा होगा आज से दस साल पहले? मैंने तो नहीं सोचा था। मुझे तो लगा था पता नहीं कोई पांच दस लोग भी मेरी बुक पढ़ लें अगर, या किसी को वाकई में समझ भी आ गई तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन फिर भी करनी पड़ी क्योंकि वो हुआ, वो होता ही है। वो जब डिवाइन ग्रेस होती है तो आप नहीं रुक सकते, लेकिन उसके लिए आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी, इसीलिए इनर वर्क करना जरूरी है। तो जब तक आप step by step, one by one, daily basis पे आप डिसिप्लिन में रह के चीजें नहीं करोगे, बिना डिसिप्लिन के, बिना सैक्रिफाइस के और बिना स्ट्रांग हुए, बिना बोल्ड हुए, बिना फियरलेस हुए कैसे कुछ होगा?
अगर आपके डीएम आपको छोड़ के चले गए मान लीजिए, या आपकी डीएफ आपको छोड़ के चली गई, और अब आप डरते हैं कि यार मैं अकेले कैसे रहूँगा या रहूँगी, तो आपको दिक्कत आएगी। आपको डे बाय डे आपको चीजें करनी पड़ेगी। एक दिन आप कुछ करोगे अपने आप, अपने अपने खुद के हाथों से, फिर दूसरे दिन करोगे, फिर तीसरे दिन करोगे, करते करते एक दिन इतने इंडिपेंडेंट हो जाओगे कि आप लोगों को काम देने लग जाओगे। आप बोलोगे तुम ये करो, आप शायद किसी का घर चलाने लग जाओगे, शायद आपके नीचे बहुत से लोग आ जाएँगे जिनकी आप मदद करोगे, या आप एक हीलर बन जाओगे, या आप एक ऑथर बन जाओगे, या आप कोई ऐसा काम करोगे जैसे कि आपको अगर खेती बाड़ी करने का बहुत शौक है, लेकिन आपको सबने यही पट्टी पढ़ाई है कि बड़ी बड़ी एमएनसीज में जब तक तू जॉब नहीं करेगा या करेगी तो तेरा जीवन व्यर्थ है, लेकिन फिर भी हिम्मत करके कैसे ना कैसे आप उस काम को शुरू कर देते हैं। आपको शायद फेलियर्स भी बहुत मिलते हैं, फेलियर तो होता ही है बंदा, उसमें क्या हो गया, फेल नहीं होगे तो आगे कैसे जाओगे, लेकिन आप लगे रहते हो अकेले, कोई ना कोई तरीके से, किसी ना किसी जुगाड़ से, किसी ना किसी वे में आप भगवान का नाम लेके आगे बढ़ ही जाते हो। आप कहते हो कोई बात नहीं, मेरे पास थोड़े टाइम कम पैसे रहेंगे, लेकिन मेरे मन में शांति तो है कि मैं जो करना चाहता था वो कर रहा हूँ। पचास साठ साल की उम्र में जब आपके मरने का समय आ जाएगा, या सत्तर अस्सी जब भी जब आप मर रहे होगे, तो आपको बहुत पछतावा होगा उस वक्त अगर आपने ऐसा उस समय नहीं किया जब करने का समय आया था। और फिर आपका कुछ टाइम तो आप नरकी यातनाओं में रहोगे क्योंकि आपके अंदर गिल्ट आएगा। मरते वक्त आपकी जो प्रवृत्ति होएगी ना, वही प्रवृत्ति के द्वारा ही आपका पुनर्जन्म होता है। मरते वक्त आप जिस स्थिति में होते हो, जिस सिचुएशन में होते हो, उसी स्थिति और सिचुएशन से, उसी विचार से आपका अगला जन्म होता है। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि दोस्तों, हर तरह की शक्ति है इस धरती पे। जो लोग ये कहते हैं कि सिर्फ इंसान ही रहते हैं, वो मुझे लगता है कि उनको अभी कुछ नॉलेज अभी मिली नहीं है। ऐसा नहीं है, ये प्लानट अर्थ है, ये एक मल्टी डायमेंशनल हम यूनिवर्स का हिस्सा है दोस्तों। इसमें तो हर तरह के लोग हैं। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे आपको लोग दिखते भी जाएँगे। कई ऐसे लोग हैं जिनको दिखता है बहुत कुछ, जिनको देवी देवता दिख जाते हैं, या जिनको एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बीइंग्स दिख जाते हैं, जिनको कोई एलियन की स्पेसशिप दिख जाती है कभी चलते फिरते आसमान में, किसी को जानवरों से आ, की आवाजें सुनाई देती हैं, किसी को क्लियर वॉइस होती है, किसी से आ, जो हमारे गुरुजन हैं या हमारे अच्छी जो हमारी सोल्स है, पॉजिटिव एनर्जीज हैं, वो उनसे इंटरैक्ट कर सकते हैं। कोई टैरो कार्ड पढ़ने में बहुत माहिर हो जाता है। क्यों हो जाते हैं लोग? क्योंकि वो अपने इस शरीर से और अपनी इस आइडेंटिटी से और अपने इस रूप से इतने चिपकते नहीं हैं, उनके अंदर घमंड नहीं होता कि मैं ये हूँ या मैं वो हूँ। और वो कोई ये बेकार की चीज़ों में, फालतू में दूसरों को तंग करने में अपना टाइम वेस्ट नहीं करते। हाँ, लेकिन अगर कोई उन्हें तंग करेगा या उनके प्रियजनों को कोई तंग करेगा तो फिर उस राक्षस को वो रोकना भी जानते हैं। इसी के लिए आप इनर वर्क करते हो ताकि आपके अंदर ऊपर वाले के साथ आपका कनेक्शन हो जाए और आप सिर्फ उन्हीं के काम करो। फिर आपको भी क्या जरूरत पड़ी अपना कोई काम करने की, आप सिर्फ उन्हीं के काम करेंगे।
ठीक है, तो ये रीज़न है Inner वर्क करने का। फिर यूनियन में क्या होता है, देखिए यूनियन से पहले बड़ी दो इंपॉर्टेंट, तीन इंपॉर्टेंट स्टेजेस हैं। मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज है सरेंडर, यानी कि आत्मसमर्पण। जब हम अपना समर्पण कर देते हैं, सरेंडर कर देते हैं, तो हमारे को बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन फील होता है। क्योंकि सरेंडर करने से पहले आप 24 घंटे कंट्रोल करते हैं चीज़ों को कि काश ऐसा हो जाए, काश वैसा हो जाए, या मेरे हिसाब से मेरी मन की होए तो होए वरना ना होए। आपको क्या पता जो ऊपर वाले ने आपके लिए लिख के रखा है वो आप ही के लिए अच्छा हो। हो सकता है कालांतर में उसका आपको फ़ायदा मिले बहुत ज़्यादा। इसलिए कई बार चीज़ों को एक्सेप्ट करना पड़ता है और जो दुख आता है उसको भी एक्सेप्ट करना पड़ता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और ये सब साइंटिफिक है दोस्तों, अगर आप माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको पता चलेगा। आज से कुछ साल पहले तक, यानी कि डार्क एजेस के लोगों की बात कर रही हूँ, वरना जो सतयुग में पैदा ही होते हैं, मतलब कुछ तो होते हैं जो सतयुग युग के हिसाब से पैदा होते हैं, कुछ के तो अंदर ही सतयुग चल रहा होता है। जितने भी बड़े बड़े मास्टर्स हुए हैं, जितने भी बड़े बड़े गुरु हुए हैं, जितने भी मैजिकल लोग पैदा हुए हैं, डिवाइन लोग पैदा हुए हैं, शक्तिमान पैदा हुए हैं, भक्ति करने वाले पैदा हुए हैं, उनका तो हमेशा ही सतयुग चलता रहता है, फिर वो चाहे किसी भी युग में पैदा हो जाए। तो वो ही तो इतना कुछ क्रिएट करते हैं आने वाली जनरेशन के लिए। गुरु नानक देव जी ने कितना बढ़िया काम किया आने वाली जनरेशन के लिए, हम जैसों के लिए। आज की डेट में अगर आपको ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी में काम कर रहे हैं तो आप गुरु नानक देव जी की लिखी हुई कुछ चीज़ें पढ़िए। ये दुख की बात है कि आगे जाके हर चीज़ धर्म धार्मिक हो जाती है, चाहे फिर वो बुद्ध आए तो बुद्धिज़्म बना दिया, सिखिज़्म बना दिया। ये जो सिख शब्द है दोस्तों, इसका मतलब सिख, सिखी, सिख बोलते ही उसको जो सीखना चाहता है। सिखी का मतलब ही है जो सीखने वाला। तो पहले जब कोई सिख को अपने आप को सिख कहता था तो वो कहता था कि मैं सीखने वाला हूँ, मैं सिख हूँ, I learn, Sikh means to learn, okay. लेकिन इसको धर्म बना दोगे तो फिर आप सिर्फ वो पाठ ही करते रह जाओगे, लेकिन उस पाठ के पीछे की साइंस आपको पता नहीं चलेगी। एक ओंकार सतनाम करता पूरक, मतलब एक ओंकार, एक ओंकार शब्द का मतलब क्या है? All is one, one creator, okay. So God is one and it's his name is truth. एक ओंकार सतनाम, his name is truth, its name is truth. God का तो कोई जेंडर भी नहीं है, तो सत्य को ही परमेश्वर कहा गया है। तो जो सत्य की राह में चलेंगे, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो खुद को लवर ऑफ ट्रुथ बोलते हैं। वो कहते हैं मैं लवर तो हूँ, मैं प्रेमी तो हूँ, लेकिन मैं सत्य का प्रेमी हूँ। आप जितनी भी रूमी की कविताएं पढ़ेंगे तो आपको दिखेगा वो एक प्रेमी है। इसीलिए कई सारे जो संत होते हैं या कई सारे जो सीकर्स होते हैं वो गॉड को बिलवेड भी बोलते हैं, पिया भी बोलते हैं।
तो ट्विन फ्लेम जर्नी में क्या होता है, फेमिनिन होती है ना जो सीकर होती है ट्रुथ की, और फिर मैस्कुलिन जो कि एक एक्सटर्नली आप देखते हैं, वो एक एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशन है कि जो वुमेन का रोल प्ले कर रही है, जिसकी फेमिनिन एनर्जी स्ट्रांग है, उसने अपने आप को सोर्स के साथ इंटीग्रेट कर लिया, और फिर जो उसका डिवाइन काउंटर पार्ट है वो ऑटोमेटिकली उसके साथ इंटीग्रेट हो गया। इसको कई लोग जब फिजिकली देखते हैं तो वो इसको यूनियन कहते हैं, बट ये ज़रूरी नहीं है। कई दफ़े उन दोनों का यूनियन बहुत ही मेंटल लेवल पे होता है। वो ये समझ जाते हैं कि यार मुझे इसी व्यक्ति के, के लिए मैं धरती पे आया हूँ, इसी को सपोर्ट करने के लिए, इसी की वजह से मेरा यूनियन हुआ है, इसी की वजह से मैंने Inner वर्क शुरू किया। वो ऐसा सोचते हैं और फिर वो उसके बारे में गलत नहीं सोच पाते, कभी भी नेगेटिव नहीं सोच पाते, हमेशा उनसे प्रेम करते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, किसी ना किसी तरीके से दिखा भी देते हैं। ऐसा भी हुआ है मेरे कुछ एक स्टूडेंट का, अ, बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी उन्होंने सुनाई थी कि वो किसी गांव से थी, साउथ इंडिया के किसी गांव से थी, और वहाँ पे उनका स्कूल के टाइम पे ही उनकी किसी से दोस्ती हो गई, उनका एक लड़के से उनकी दोस्ती हो गई, ठीक है। और उनके दोनों के मन में कोई ऐसी गंदी भावनाएं जो आजकल रिलेशनशिप में देखा जाता है कि भाई पहले सेक्सुअली इन्वॉल्व हो गए तभी आप कुछ रिलेशनशिप में बनोगे, आपको उनको कुछ देना पड़ेगा, उनका ऐसा नहीं था। उनका एक्चुअली में ट्रू लव ही था। लेकिन उनके गांव में कुछ टेररिज्म की एक्टिविटीज़ हुई जिसमें काफ़ी लोग मर गए, और जो बचे वो भाग गए विदेशों में, अलग-अलग जगहों में जाके सेटल हो गए। कोई सऊदी चला गया, कोई मलेशिया चला गया, कोई सिंगापुर में बस गया, या कोई ऐसी कंट्री में जहाँ वो जा सकें। तो ये दोनों उस टाइम बिछड़ गए। उस टाइम ना ईमेल था, ना कोई, अ, you know, कोई ऐसे लेटर्स लिख सकते थे, और एड्रेस ही नहीं था तो करते क्या। बस ये था कि इस कॉलेज से पढ़ के हम निकले थे, इतना ही था। तो जैसे जैसे टाइम बढ़ा, इंटरनेट आने लगा, लोग फेसबुक पे आने लगे, इस पे उस पे आने लगे, तो अब दोनों की शादी हो गई अलग-अलग, क्योंकि अब दोनों को पता ही नहीं वो एक दूसरे के टच में है ही नहीं, तो दोनों ने अलग-अलग शादी कर ली। और जिसकी एक की शादी हो गई एक ऐसे व्यक्ति से जो बहुत मटेरियलिस्टिक था, उसमें आध्यात्मिकता दूर दूर तक नहीं थी। डेली की लड़ाई झगड़ों से जो लड़की है उसने ये देखा कि मैं, मैं भले ही किसी से मेरी शादी हुई है, लेकिन मैं इस व्यक्ति से प्रेम नहीं करती, ना मैं इसकी इज्जत करती हूँ। अब बच्चे भी हो जाते हैं फिर ऐसे में, तो आप बच्चों की खातिर भी साथ रहते हो। तो समझ में आ गया कि ये शादी कुछ है नहीं, शादी में बस एक, एक शरीर, दो शरीर, लोग कहते हैं कि आत्माओं का मिलन होता है, ऐसा कभी होता नहीं है। बहुत कम देखा गया जहाँ पे सिर्फ आत्माओं का मिलन हो। क्यों फिर शादी करते कि कहते जाओ हनीमून पे चले जाओ, वो क्या आत्माओं के मिलन के लिए आपको भेज रहे हैं? अगर इतना ही तो बोलना चाहिए जाओ एक एक महीना जरा मौन ध्यान करके आओ दोनों पति पत्नी, अब तो शादी कर ली। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता। कहते जाओ हनीमून पे जाओ, क्योंकि यही सोसाइटी का चलन है। इनको हमेशा ऐसी ही चीज़ें करनी है जो कि शरीर से जुड़ी हुई हैं, ना कि मन से, ना कि आपकी आत्मा से, ना कि आपके विचारों से।
तो अब विचार तो मिलते नहीं, लेकिन बच्चे और पैदा हो गए हैं। तो वो बच्चे भी दुखी हैं क्योंकि माता पिता आए दिन लड़ते हैं, एक दूसरे को धमकियाँ देते हैं, एक दूसरे को गाली गलोच करते हैं। और अगर ऐसा नहीं करते, साइलेंट वॉर करने वाले हैं तो अपनी अपनी दुनिया में रहते हैं। कोई ऐसा आ, कोई ऐसा इमोशन नहीं दिखाते जिसमें प्यार हो, जिसमें कुछ फीलिंग हो। अब ये भी मैं नहीं कह रही कि हर बार औरत ही बेचारी विक्टिम होती है, आदमी तो विक्टिम होता ही नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ट्विन फ्लेम जर्नी में आदमियों में भी जो ये एनर्जी होती है ट्विन फ्लेम की, वो भी बहुत भुगतते हैं, उनकी भी Karmic मैरिज हो जाती है। फिर उनकी जो पत्नी है उनसे सिर्फ पैसे वसूलती है, हर महीने इतने पैसे लाके दे, इधर से लाके दे, उधर से लाके दे, भीख मांग के लाके दे, चुरा के लाके दे, रिश्वत लाके दे, गलत काम करके लाके दे, बट मुझे तो लाके दे, मुझे इतनी ज्वेलरी चाहिए, मुझे इतने गहने चाहिए, मुझे ये वाला घर चाहिए, मुझे वो चाहिए, ये चाहिए, मुझे नहीं तो मेरे बच्चों को चाहिए। बच्चों को बहाना बना के आगे कर देती है माँ। आदमी करे तो क्या करे, फंस गया वो। तो ये दोनों अपनी अपनी ज़िंदगी में जी रहे थे जैसे भी, लेकिन इनको इतना तो समझ में आ गया था। रिकग्निशन जब हो जाता है ना, तो आप ये नहीं कहते कि मेरा कोई लवर बन जाए। रिकग्निशन में आपको ये समझ में आ जाता है कि सच्चे प्यार का मतलब क्या होता है। और काफ़ी सालों के बाद उस व्यक्ति ने इनको ढूंढ निकाला, ईमेल के थ्रू, दोस्तों के थ्रू, कैसे ना कैसे। और उस वक्त इनकी डार्क नाइट चल रही थी, ये बहुत बुरी हालत में थी। और न जाने कहाँ से उसने ढूंढ निकाला। पहले तो इन्होंने बात भी नहीं करी ये बोल के कि मैं शादीशुदा हूँ, मुझे किसी पुराने दोस्त से या किसी भी ऐसे व्यक्ति से बात नहीं करनी। फिर उन्होंने उनके पति तक को कांटेक्ट कर लिया कि मैं उनके कॉलेज का ऐसे ऐसे मित्र हूँ, लेकिन मुझे उनका हालचाल जानना है, मेरे मन में ऐसा कोई गलत विचार नहीं है, मैं सिर्फ जानना चाहता हूँ वो ठीक है या नहीं है। फिर उन्होंने उनको समझाना शुरू कर दिया। पति ने भी बोला ठीक है कोई बात नहीं, पति को तो वैसे ही फ़र्क इतना नहीं पड़ रहा था, तो पति ने बोला हाँ हाँ ठीक है कर लो बात, कोई बात नहीं, ये मिल लीजिए एक दूसरे से। तो जब वो मिलने आए तो उन्होंने उनको समझाया कि मैं तो तुम्हें सिर्फ देखने आया हूँ। सिर्फ इतना करके ही उसको इतनी शक्ति मिल गई उस औरत को। उसने बोला कि तुम पार्क जाना शुरू करो, तुम अपने आप को पॉजिटिव नज़रों से देखो, तुम ऐसा मत करो। मेरे पास भी वो आई थेरेपी के लिए, तो मैंने भी उनको यही बोला, उनको कोई अफेयर चलाने में इंटरेस्ट नहीं था। यही तो समझना है, ये राधा कृष्ण का प्रेम है कैसा प्रेम? ये राधा कृष्ण का प्रेम आत्मा का प्रेम है। तभी तो इतनी सारी गोपियों को भी कृष्ण से प्रेम था, लेकिन राधा को कोई प्रॉब्लम नहीं थी। उनका एक है वैसे बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग कम्युनिकेशन, जिसमें राधा कहती हैं कि मैं तो आपसे सबसे ज़्यादा प्यार करती हूँ, मेरे जैसा कोई नहीं कर सकता। तो कृष्ण उनको फिर तर्क देके और जैसे भी उनको समझाते हैं, धीरे धीरे राधा भी समझ जाती हैं। ऐसे ही राम सीता का प्यार है, सारे गुण मिलते हैं दोनों के, लेकिन फिर भी सारी अंडरस्टैंडिंग होने के बाद भी एक दूसरे से अलग होने का निर्णय किया। क्यों किया? सीता भी राजी थी अलग अकेले रहने में, क्योंकि सीता जी के पास पूरा ऑप्शन था अपने पिता के घर वापस जाने का, वो कभी नहीं गई, ठीक है, तो वो भी राजी थी।
आ, वो अपने पति का साथ देना चाहती थी। वो भी नहीं चाहती थी कि हमारे हमारा जो ये सच्चा प्यार है इस पे कोई लांछन लगे। उन्होंने भी कोई ऐसा नहीं था कि वनवास के समय बच्चे पैदा कर लिए थे या जब वो दशरथ के आ, आ, महल में रहती थी सीता पुत्र वधु के रूप में तभी भी उनके कोई बच्चे नहीं थे। बच्चे तो उनके बाद में हुए थे जब राम राजा बन गए जब उनको ज़रूरी कहा गया। 44 इयर्स की एज में सीता ने लवकुश को जन्म दिया था। तो इसीलिए हम कहते हैं कि ट्विन फ्लेम यूनियन होता है कई दफे जिसमें कि एक फ़िज़िकल मैनिफेस्टेशन भी हो सकती है एंगेजमेंट हो जाती है, शादी हो जाती है, या दोनों किसी प्रोजेक्ट में साथ आ जाते हैं, क्योंकि उनको नहीं होता इंटरेस्ट मटीरियलिस्टिक चीज़ों में। तो वो कहते हैं कि ठीक है, आप अपना अपना जीवन हम जीते हैं, लेकिन जो हमारा मिशन है, जो हमारा गोल है, जो प्लानट में हम काम करने आए हैं, वो तो हम साथ में करेंगे ही करेंगे। और जब कोई गलत नहीं कर रहे तो फिर डर किस बात का? कई दफे ऐसा भी होता है कि उनकी जो Karmic मैरिजेस होती हैं, वो टूट जाती हैं फिर उसके बाद। Karmic मैरिजेस नहीं चल पाती, क्योंकि Karmic को सिर्फ़ मटेरियलिस्टिक चीज़ें चाहिए। कई ऐसे ट्विन फ्लेम्स डिवाइन मैस्कुलिन होते हैं जो अपनी पत्नी के साथ फिजिकली इंटीमेट हो ही नहीं पाते, क्योंकि वो एक Karmic मैरिज होती है। और पत्नी इस बात का ताना मारती रहती है या छोड़ के चली जाती है। वो कहती है ये तो इम्पोर्टेंट है या इसको कोई प्रॉब्लम है या ये ऐसा ही है। पर दरअसल वो उस तरह के जोन में होते ही नहीं है, ठीक है? तभी तो कहते हैं ट्विन फ्लेम्स इस धरती में कम है, स्टार सीड्स इस धरती पे कम है, असेंशनर इस धरती पे कम है, लाइट वर्कर्स कम है। हर बंदा थोड़े ना लाइट वर्कर बन सकता है, हर व्यक्ति थोड़े ना असेंशनर होता है, सीकर होता है, जिसको सत्य की तलाश होती है। तो ये प्रेम का रास्ता भी कई लोग पकड़ते हैं, प्रेम प्रसंग के थ्रू। कोई बैड रिलेशनशिप खराब हो जाता है तो उनको समझ में आता है कि अरे अरे मैं क्या टाइम वेस्ट कर रहा था या कर रही थी, ये तो बकवास चीज है बिल्कुल, इसमें तो कोई प्यार का दूर दूर तक कुछ भी नहीं है। फिर हमको पता चलता है अनकंडीशनल लव क्या होता है। तो इसीलिए सरेंडर की स्टेज सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सरेंडर करने के बाद आपकी आँखें और खुल जाती हैं, आप आँखें खोल के देखना शुरू कर देते हो इधर उधर की सत्य क्या है। फिर इल्यूमिनेशन आता है, क्योंकि सरेंडर भी चलता है कुछ टाइम तक। फिर आपके अंदर धीरे धीरे एक लाइट सी दिखने लगती है। आप जो दबे दबे रहते थे, डरे डरे रहते थे, चिंतित रहते थे, आप चिंतित नहीं रहते, आप किसी ना किसी सोल्यूशन में लगे रहते हैं कि मुझे सोल्यूशन निकालना है, ठीक है जो हो गया सो हो गया, अब आगे मुझे इसमें कुछ करना है। तो आप मूव ऑन करते रहते हैं, अपना काम करते रहते हैं, रुकते नहीं हैं और सोर्स के साथ इंटीग्रेटेड रहना पसंद करते हैं। आपको मजा ही उसमें आता है, खुशी ही उसमें मिलती है। आप रूमी की कविताएँ पढ़िए, आप कबीर की, कबीर जी की कविताएँ पढ़िए, आप गुरु नानक जी की ग्रंथ पढ़िए, कितने अच्छे उन्होंने लिखे हैं। आप वाल्मीकि की रामायण पढ़िए, आप व्यास जी की महाभारत पढ़िए। ये तो बहुत बड़े बड़े धुरंधर साइंटिस्ट थे, ये सब साइंटिस्ट थे जितने भी आपको दिखते हैं। और नारद मुनि जिन्होंने स्टार्टिंग की थी, जो कि बहुतों के गुरु भी हैं, वो भी एक सेलेस्टियल बीइंग है, वो तो मानव शरीर में है ही नहीं, वो भी एक सेलेस्टियल बीइंग है।
तो यहाँ पे मैं अपने इस सेशन को क्लोज करती हूँ दोस्तों। एक स्टिप्यूलेटेड टाइम में जितना मैं शेयर कर सकती थी मैंने किया है। अगर आपके और भी क्वेश्चंस हैं तो आप कृपया करके कमेंट करके लिखिए। अगर आपके यूनियन से भी आप परेशान हैं, नहीं हो पाता, तो आप समझिए कि आप Inner वर्क ठीक से नहीं कर रहे हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप डीप Inner वर्क करो और आपके अंदर यूनियन एनर्जीज ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। जिनकी परसेंटेज बाय परसेंटेज इम्प्रूवमेंट होती है, यानी कि 50% रिकग्निशन हुआ, 50% टेस्टिंग एंड क्राइसिस हुआ, 50% रनर चेजर में आगे बढ़ गए, 50% उसकी वजह से सरेंडर में आगे बढ़ गए, फिर इल्यूमिनेशन में आगे बढ़ गए, तो उनको भी यूनियन के कुछ ना कुछ आसार मिलते हैं, जैसे कि कम्युनिकेशन इंप्रूव हो जाता है, कोई बातचीत शुरू हो जाती है, एक दूसरे को माफ़ कर देते हैं आप, या आपके आसपास जो लोग होते हैं उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगर आप नार्सिसिस्टिक अब्यूज़ से गुजर रहे हैं तो आप उन सभी लोगों को जो आपके करीबी हैं उनको आप एक्सेप्ट कर लेते हैं कि यार ये हैं ही ऐसे, इस जन्म में इनने इतना ही आगे बढ़ना है, इनका नहीं हो सकता इससे ज़्यादा, क्योंकि ये ऊपर से लिखवा के लाए हैं, ये कर्म भोगने आए हैं, तो ये भोग भोगना ही पड़ेगा इनको। अगर ये भोक्ता भाव में है, ये दृष्टा भाव में नहीं है, तो इसी कारण से है क्योंकि इनको भोगना ही पड़ेगा। तो आप उनको भी एक्सेप्ट कर लेते हो, फिर वो भी आप ही का एक हिस्सा बन जाते हैं। आखिर सामने जितने भी लोग हैं इंक्लूडिंग your दुश्मन, वो भी आप ही, आप ही, आप और वो एक ही है। आपके सामने जिसे आप एनिमी समझ रहे हो ना, आप और वो एक ही हो। लेकिन फिर भी दोस्तों स्टेप तो लेना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं, ये यूनिवर्स है। यूनिवर्स का मतलब ही होता है वन इन मैनी, तो हम बहुतों के थ्रू अलग-अलग चीज़ों को एक्सपीरियंस कर सकते हैं, बहुत सारे इमोशंस को। जब आप ऐसे हज़ारों शीशों को तोड़ देते हो जिनमें आप अपने आप को देखते हो ना, तब जाके आप सोर्स के साथ इंटीग्रेट कर जाते हो। आपको उन हज़ार शीशों को तोड़ना है जिनमें आप खुद को ढूंढ रहे हो, जिसमें आप खुद को ढूंढ रहे हो। आपको किसी शीशे की ज़रूरत नहीं, आपको एक ही शीशा आपके लिए काफ़ी है। One mirror is more than enough for you. Okay, so that is inner work. So thank you so much for being here with me. मैं आपसे मुलाकात करूंगी जल्दी। आप अपने कमेंट्स में अपने क्वेश्चंस भी डालिए और आपको अगर कुछ भी और शेयर करना है तो ज़रूर शेयर कीजिए। जो आपके साथ आप बीती हुई है, Inner वर्क करने से आपको क्या फ़ायदा हुआ, Inner वर्क करने से आप कहाँ तक पहुँचे हैं, क्या आपके जीवन में आपने फील किया, महसूस किया, कुछ बड़े चेंजेस आए हैं, आपकी डाइट में चेंजेस आए हैं, या आपके रहन सहन में चेंज आए हैं, आपकी लुक्स में इम्प्रूवमेंट हुई है, आपकी हेल्थ में इम्प्रूवमेंट हुई है, आपके बिजनेस में भी इम्प्रूवमेंट हुई है, या आप एक बहुत ही हेल्दी लाइफ जीने लग गए हो, आप पैसे के पीछे अब इतना परेशान नहीं होते, कोई भी चेंजेस आप में, आपके अंदर आ रहे हैं ना अगर, तो वो Inner वर्क की वजह से ही आ रहे हैं। आप अपने मिशन में स्ट्रांग हो गए हो, आपके सामने कोई भी मुसीबत आए, कोई भी लोग आ जाए, राक्षसों की सेना भी आ जाए, आपको फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये सब Inner वर्क की वजह से होता है। So keep doing your inner work. I will see you soon in another one. One love, peace out and जय श्री राम।